नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है आप ही के अपने चैनल मनी गुरुजी पर। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईपीएल के नेक्स्ट मुकाबले के बारे में, जो कि काफ़ी अच्छा मुकाबला खेला जाने वाला है Royal Challenger Bangalore versus Kolkata Knight Riders के बीच में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे ग्रैंड लीग टीम कॉम्बिनेशन के बारे में। अगर आप खेल रहे हो इस मैच में फैंटेसी में ग्रैंड लीग, तो किस तरह से आप ग्रैंड लीग की कॉम्बिनेशन बना सकते हो, कौन से प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले। फ्रेंड्स, साथ साथ हम बात करेंगे ये जो मुकाबला खेला जाएगा वो खेला जाएगा तीस मार्च यानी कि आज शाम को साढ़े सात बजे से D Y Patil sports stadium Mumbai के ग्राउंड पर मुकाबला होने वाला है। उससे पहले फ्रेंड्स एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी से, अगर आपने अभी तक हमें टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया तो हमारा जो टेलीग्राम है वो मनी गुरुजी के नाम से है, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने दिए। ध्यान रखना, आपको सर्च करने से चैनल नहीं मिलेगा, आपको जो लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए उसी लिंक से आपको हमें टेलीग्राम पर फॉलो करना है फाइनल अपडेट के लिए। और वहाँ पर रोजाना एक लाख रुपये से ज़्यादा के गिव अवे चल रहे हैं, तो वो भी आप जरूर ज्वाइन कीजिए। चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले वीडियो को शुरू करते हैं मनी गुरुजी स्पेशल फैक्ट से। हालांकि फ्रेंड्स जो हमारा स्मॉल लीग का वीडियो आया Money Guruji special fact, sorry हमारा जो ऑफिशियल चैनल है मनी गुरुजी, वहाँ पर हमने जो स्पेशल फैक्ट की बात कर ली है, टीम न्यूज़ की बात हमने वहाँ पर कर ली है, वहाँ पर हमने प्लेयर परफॉर्मेंस की बात कर ली है, साथ ही साथ हमने रिस्क है तो इसके वाले फैक्ट की बात भी वहाँ पर कर ली। तो इस वीडियो में हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे, यहाँ पर हम एक बार देखेंगे डायरेक्टली प्लेइंग इलेवन कि क्या प्लेइंग इलेवन रह सकती है, साथ ही साथ हम बात करेंगे टीम कॉम्बिनेशन के बारे में। तो सबसे पहले जान लेते हैं रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु की जो टीम है किस प्रकार क्या रह सकती है आज। तो फैफ डुप्लेसी के साथ में अनुज राय इस मैच में ओपनिंग करते हुए आपको नजर आ सकते हैं। फिर विराट कोहली है, दिनेश कार्तिक है, एस रदरफोर्ड, फिर आप देखोगे Wanindu Hasaranga, Shahbaz Ahmed, David Willey, Harshal Patel, Mohammed Siraj, Akashdeep Singh. तो कुछ इस प्रकार रह सकती है आज रॉयल चैलेंजर बेंगलोर की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। अगर इस टीम की लास्ट मैच की गेंदबाजी की बात की जाए तो एक दो तीन चार पाँच छः गेंदबाज यूज ये यूज़ किए थे टीम ने। हालांकि शाहबाज अहमद ने ओनली एक ही ओवर गेंदबाजी की थी। इनके टीम के जो मेन गेंदबाज है वो है हर्षल पटेल, एक विकेट लेकर गए थे। वनिंदु हसरंगा लास्ट मैच में एक विकेट लेकर गए थे। मोहम्मद सिराज ने दो विकेट लिए थे। वहीं पर डेविड विली को कोई विकेट नहीं मिला था, लेकिन अच्छे प्लेयर है। तो ये चार प्लेयर आज भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले गेंदबाजी सेक्शन में। फिर हम बात कर लेते हैं कोलकाता नाइट राइडर की टीम से। तो भैया कोलकाता नाइट राइडर की टीम से आप देखोगे वेंकटेश अय्यर है, अजिंक्य रहाणे, अजिंक्य रहाणे लास्ट में ओपनिंग करने आए तो बहुत ही बेहतरीन पारी खेली थी चौवालीस रन की। फिर श्रेयस अय्यर है, नीतीश राणा, सैम बिलिंग, फिर आप देखोगे आंद्रे रसेल, सुनील नारायण। तो इस टीम की जो बल्लेबाजी है बहुत कमाल की। आप देखोगे एक दो तीन चार पाँच, पाँच के साथ अगर हम बात करें पावर हिटर की तो आंद्रे रसेल भी है, सुनील नारायण भी है, बहुत अच्छी बल्लेबाजी कर लेते। फिर हम बात करें यहाँ से टीम साउथी की, तो टीम साउथी इस मैच में खेलते हुए नजर आ सकते हैं, अवेलेबल है सिलेक्शन के लिए। फिर उमेश यादव है, शिवम मावी है और यहाँ से हम बात करें वरुण चक्रवर्ती। तो कुछ इस प्रकार देखने को मिल सकती है दोनों ही टीमों की जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन है। हालांकि कोई भी चेंजेस होगा मैं आपको टेलीग्राम पर बताऊंगा, टेलीग्राम की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। लास्ट मैच में इन्होंने पांच गेंदबाज उतारे थे, एक दो तीन चार पाँच गेंदबाजों को यूज़ किया था। उसमें आंद्रे रसेल का नाम था, सुनील नारायण का नाम था, फिर वरुण चक्रवर्ती, शिवम मावी और उमेश यादव। उमेश यादव ने जो गेंदबाजी की थी बहुत ही ज़्यादा काबिल तारीफ गेंदबाजी की थी। पहली बॉल से लग रहा था कि वास्तव में इस गेंदबाज में कुछ तो अभी भी बाकी है। तो आप देखोगे लास्ट मैच में उमेश यादव ने दो विकेट लिए थे, वरुण चक्रवर्ती ने एक लिया था और आंद्रे रसेल ने भी एक विकेट अपने नाम किया था। चलिए friends team grand league team combination देख लेते हैं।
तो सबसे पहले फ्रेंड्स आप जो ये इंटरफेस देख रहे हो, ये देख रहे हो फैन टू प्ले ऐप का। अगर आपने अभी तक फैन टू प्ले ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो फैन टू ऐप की लिंक मैंने दी है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डाउनलोड करके जरूर चेक कीजिएगा। बीस हज़ार रुपये के यहाँ पर गिव अवे चल रहे हैं, आप देख सकते हो, बिल्कुल फ्री में आप यहाँ पर खेल सकते हो। साथ साथ जो लीडर बोर्ड चल रहा है आईपीएल का, उसमें आप दस से पच्चीस परसेंट तक बोनस यूज़ कर सकते हो। और साथ ही साथ फ्रेंड्स यहाँ पर एक काफ़ी कमाल का आप देखोगे हंड्रेड परसेंट बोनस वाली लीग। अगर आप इसको डाउनलोड करते हो, डाउनलोड करने पर आपको जो बोनस मिलेगा उससे भी आप यहाँ पर खेल सकते हो। हंड्रेड परसेंट बोनस आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। तो ऐसे बहुत सारे कॉन्टेस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। फैन टू ऐप जरूर आप डाउनलोड कीजिए, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। अब फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको कॉम्बिनेशन बताने वाला हूँ, उससे पहले फिर से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, टेलीग्राम हमारा मनी गुरुजी के नाम से, आप जो वीडियो देख रहे हो हमारे बैकअप चैनल पर देख रहे हो, इसीलिए मैंने लिंक दी है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहीं से आपको ऐप को भी डाउनलोड करना है, वहीं से आपको टेलीग्राम भी फॉलो करना है। बात कर लेते हैं टीम कॉम्बिनेशन के बारे में। तो फ्रेंड्स पहले तो यहाँ पर मैं टीम से बता देता हूँ क्या क्या कॉम्बिनेशन अवेलेबल है, कौन कौन से प्लेयर अवेलेबल है। साथ ही साथ हम डायरेक्टली ये वहाँ पर जो टीम का प्रीव्यू देखेंगे तो उससे में मैं आपको एक एक चीज़ बताऊंगा किस तरह से आपको चेंजेस अपने रोटेट करने हैं अपनी टीम में प्लेयर को। सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन की बात करें तो सैम बिलिंग बहुत ही कमाल का प्लेयर है, दिनेश कार्तिक है, इन्होंने भी अच्छा काम किया लास्ट मुकाबले में, और अनुज रावत ओपनिंग कर रहे हैं, इस बात को आपको ध्यान में रखकर चलना है। तो फिलहाल यहाँ पर मैंने अनुज रावत को लिया है, फिर आप चाहें तो सैम बिलिंग या दिनेश कार्तिक में से किसी को लेकर चल सकते हैं। बल्लेबाजी सेक्शन की बात करें तो चारों ही मेन बल्लेबाज मैंने लिए हैं, श्रेयस अय्यर, विराट कोहली, फैफ डुप्लेसी और नीतीश राणा। अजिंक्य रहाणे पर मुझे थोड़ा सा भरोसा कम है, लेकिन लास्ट मैच में चौवालीस रन की पारी इन्होंने खेली थी। हालांकि हम जो ये कॉम्बिनेशन बना रहे हैं वो ग्रैंड लीग का बना रहे हैं, आप चाहें तो अजिंक्य रहाणे को भी लेकर चल सकते हैं या रदरफोर्ड को भी आप लेकर चल सकते हैं। फिर हम बात कर लें ऑलराउंडर सेक्शन की, तो ऑलराउंडर सेक्शन में आंद्रे रसेल को मैंने लिया क्योंकि लास्ट मैच में चार ओवर पूरे किए थे। सुनील नारायण मेन गेंदबाज है, चार ओवर लास्ट मैच में पूरे किए थे। और वहिंदु हसरंगा तो आप जानते हो बहुत ही कमाल का गेंदबाज, तीनों के तीनों सीनियर प्लेयर है, तीनों के तीनों कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस है। फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने वेंकटेश अय्यर को नहीं लिया क्योंकि हो सकता है ये गेंदबाजी एक बार फिर से यहाँ पर ना करें, एज ए बल्लेबाज लेना थोड़ा रिस्की हो सकता है, लेकिन हाँ गेंदबाजी करते हैं तो कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस बन जाते हैं वेंकटेश अय्यर। फिर नीचे के ऑप्शन सारी रिस्की रहने वाले, हालांकि शाहबाज अहमद है, लास्ट मैच में इन्होंने ओनली एक और गेंदबाजी की थी। गेंदबाजी सेक्शन की बात करें तो तीनों ही विकेट टेकिंग गेंदबाज मैंने लिए, हर्षल पटेल को मैंने लिया, वरुण चक्रवर्ती को मैंने लिया और मैंने लिया है उमेश यादव को। अब पेट कमिंस और होजे हेजलवुड जो है वो अवेलेबल नहीं है, टीम साउथ अवेलेबल है, खेलेंगे तो आप लेकर चल सकते हो। फिर हम बात करें शिवम मावी है, डेविड विली है, मोहम्मद सिराज है, आप चाहे तो यहाँ पर किसी भी तरह का कोई चेंजेस कर सकते हैं, आकाशदीप का भी ऑप्शन मौजूद है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो फ्रेंड्स हालांकि कैप्टन वाइस कैप्टन तो ग्रैंड लीग में आपको रोटेट करने पड़ते हैं, तो यहाँ पर हम ज़्यादा कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करेंगे नहीं, लेकिन हर्षल पटेल वहिंदु हसरंगा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। चलिए टीम का कॉम्बिनेशन देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ से आप थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर मैंने कॉम्बिनेशन जो बना है होप आपको पसंद आएंगे। उससे पहले फ्रेंड्स टेलीग्राम से जुड़ जाएगा, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, और फैन टू प्ले ऐप के बारे में तो मैंने आपको बता ही दिया। बात कर लेते हैं सॉरी गाइज, तो फ्रेंड्स मेरी जो टीम रहेगी आप देखोगे अनुज रावत, फैफ डुप्लेसी और विराट कोहली तीनों ही टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज मेरी टीम में आ गए। वहीं पर यहाँ पर आप देखोगे श्रेयस अय्यर और नीतीश राणा को मैंने लिया है। फिर आंद्रे रसेल, सुनील नारायण, वनिंदु हसरंगा, हर्षल पटेल, उमेश यादव, वरुण चक्रवर्ती, छः मेन गेंदबाज मेरी टीम में यहाँ पर आ जाते हैं। बाकी चेंजेस आप करना चाहें तो छः के छः तो आप यहाँ पर रहने दीजिएगा, लेकिन हाँ आप यहाँ चाहे तो थोड़ा सा चेंजेस कर सकते हैं, जैसा कि आप अजिंक्य रहाणे को ले सकते हो या फिर आप सैम बिलिंग को ले सकते हो, दिनेश कार्तिक को ले सकते हो, इस तरह से आप चेंजेस कर सकते हो। बाकी ज़्यादा चेंजेस यहाँ पर बनेंगे नहीं। दूसरा कॉम्बिनेशन हम देखते हैं तो दूसरे कॉम्बिनेशन में आप देखोगे जो फर्स्ट टीम में वेंकटेश अय्यर नहीं थे तो हमने वेंकटेश अय्यर को लिया, ना मैंने सुनील नारायण को लिया, ना मैंने आंद्रे रसेल को लिया। जैसा कि लास्ट में फ्लॉप रहे थे एक बार फिर से फ्लॉप होते तो आप देखोगे सैम बिलिंग मेरी टीम में आ जाते हैं। क्यों आ जाते हैं उसका रीज़न यही है कि जो मेन गेंदबाज है, इनके मेन गेंदबाजों को मैंने लिया है तो मिडिल ऑर्डर में आते हैं सैम बिलिंग और मिडिल ऑर्डर में ही आते हैं श्रेयस अय्यर। तो यहाँ पर आप देखोगे आरसीबी की टीम बहुत मजबूत नजर आ रही है, जैसे कि Faf du Plessis, Virat Kohli, Wanindu Hasaranga, David Willey, Mohammed Siraj, Harshal Patel, वहीं पर वरुण चक्रवर्ती, उमेश यादव, वेंकटेश अय्यर और श्रेयस अय्यर और सैम बिलिंग। तो ये कॉम्बिनेशन में मुझे एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन नजर आता है, लेकिन थोड़ा सा आप रिस्क ले सको तो ये कॉम्बिनेशन बहुत ज़्यादा अच्छा नजर आएगा आपको। आप देखोगे अगर पहले गेंदबाजी इस टीम की आ जाती है तो आप देखोगे आंद्रे रसेल मेरे पास है, सुनील नारायण मेरे पास है, उमेश यादव मेरे पास है, वरुण चक्रवर्ती, चार मेन गेंदबाज आ गए। फिर वेंकटेश अय्यर जो कि अच्छी बल्लेबाजी कर सकते हैं, अजिंक्य रहाणे और श्रेयस अय्यर तीनों टॉप ऑर्डर के बल्लेबाजों को मैंने यहाँ से लिया है। फिर वनिंदु हसरंगा, हर्षल पटेल टीम के मेन गेंदबाज है, इन्हें मैं बिल्कुल मिस करूंगा नहीं। फिर फैफ डुप्लेसी और यहाँ पर मैंने दिनेश कार्तिक को लिया है। हालांकि इनकी जगह अनुज रावत या फिर आप चाहें, हालांकि सेम दिनेश कार्तिक को लेने का एक ही रीज़न था कि इनकी टीम के मैंने मेन गेंदबाज लिए और दिनेश कार्तिक आते हैं मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी कर ले। यहाँ पर आप सेम बिलिंग को भी ले सकते हो, चाहो तो ले सकते हो, या अनुज रावत, चेंजेस आप आपके अकॉर्डिंग कर सकते हो। तो इस तरह के कॉम्बिनेशन भी बन सकते हैं। अब यहाँ पर आप देखोगे उमेश यादव टीम के मेन गेंदबाज मैंने लिए और वेंकटेश अय्यर जो कि ओपनिंग करते हैं तो इन्हें मैंने वाइस कैप्टन अपनी टीम में किया। बाकी ये दोनों भी अच्छा ऑप्शन है कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, ये भी कॉम्बिनेशन आप बना सकते हो। तो होप वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कर दिया करें और टेलीग्राम से जरूर जुड़े क्योंकि फाइनल अपडेट तो आपको वहीं पर मिलेगी। टेलीग्राम मनी गुरुजी के नाम से, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। और ध्यान रखना सर्च करने से चैनल नहीं मिलेगा, जो लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है उसी लिंक से आपको हमें टेलीग्राम पर फॉलो करना है। Thank you very much.